Jai Hind kids kids welcome to your my drawing class kids आज हम एक बहुत अमेजिंग सी चीज़ बनाना सीखेंगे। अभी हमने बहुत बार कलरिंग कर लिया Drawing कर लिया ड्रॉ करके उसमें कलर कर लिया राइट बोर हो गए हैं थोड़ा थोड़ा सा ना, अब हमें थोड़ा चेंज चाहिए। तो अब उस चेंज के लिए हम क्या करेंगे? उस चेंज के लिए हम बनाएँगे envelope did you know what is envelope आपको पता है एनवलप क्या होता है? मैम बताती है। जब आप कहीं पर शादी में जाते हो तो आपकी मम्मा या आपके पापा किसी को पैसे देते हैं तो देखा है एक पैकेट सा जिस पैकेट में वो पैसे डाल कर देते हैं, या फिर हमें कोई पेपर्स देने होते हैं तो एक पैकेट में हम पेपर डाल कर देते हैं, उस पेपर फोल्डिंग को बोलते हैं हम एनवलप। तो आज मैम आपको एनवलप बनाना सिखाएँगी, फिर आप मम्मा को बोलना कि मम्मा अब मैं ही एनवलप बना दूँगा, आपको मार्केट से लेने की ज़रूरत नहीं है। ओके किड्स, तो take out your my art and craft book and open page number two five twenty five. Yes, अब आपको इसमें दिख रहा है ये क्या है? यही तो है बच्चों एनवलप जो हम बनाएँगे। किससे? आपकी बुक में ये एक पेपर दिया हुआ है, इस पेपर को फोल्ड करके हम लोग क्या बनाएँगे? एनवलप। तो अब आप इस पेपर को स्लोली स्लोली टीयर कर लीजिए। अगर आपसे टीयर नहीं होगा तो आप मम्मा से टीयर कराइएगा। उसके बाद जो ये एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा है इसको सीजर से कट करा लीजिएगा। यस, मैम ने क्या करा, जो एक्स्ट्रा था वो कट कर लिया। अब मैम आपको इसे फोल्ड करके जैसे जैसे इसमें इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं इसी के अकॉर्डिंग एनवलप बनाना सिखाएँगी। ओके किड्स? यस, तो हमें सबसे पहले क्या करना है, जो ये व्हाइट वाला एरिया है, ब्लू वाला एरिया नहीं, व्हाइट वाला एरिया, इसको हमें किसमें, ट्रायंगल शेप में चेंज करना है, इस तरीके से, लाइक दिस। ये हमारा क्या बन गया? मैम ने आपको ट्रायंगल सिखाया था ना मैथ्स में, तो ये हमारा बन गया ट्रायंगल। यस, ओके। अब हमें क्या करना है, अब हमें इधर से भी, मतलब लेफ्ट से भी और राइट से भी, दोनों तरफ से टर्न करना है। कैसे, देखिएगा ध्यान से। ये मैम ने करा लेफ्ट से टर्न, फिर मैम ने करा राइट से टर्न। यस, हमारी बुक में एक पेपर छोटा सा दिया हुआ है, अगर आपको बिग वाला एनवलप बनाना है तो आप बिग पेपर लीजिएगा। ओके, उसके बाद हमें क्या करना है, उसके बाद हमें जो ये ऊपर वाला पेपर है इसे टू बार टर्न करना है। वन and two. और सेकंड वाले टर्न में हमें क्या करना है? सेकंड टर्न जब हम करेंगे लाइक दिस, ये हो गया। यस, हमने ऊपर से फोल्ड कर लिया। अब इसके बाद हमारा एनवलप क्या हो गया? हमारा एनवलप हो गया रेडी। ये देखो किड्स, अब आप इसके अंदर यहाँ पर कुछ भी रख सकते हो, स्मॉल कॉइन्स, नोट्स वाले मनी आप रखकर और दे सकते हो। बुक में हमारा पेपर स्मॉल दिया हुआ था, इसलिए हमारा एनवलप भी स्मॉल बना है। अगर आपको बिग वाला एनवलप बनाना है तो आप बिग पेपर ले सकते हो। अब आपको ये एनवलप अच्छे से बनाना है। एक बारी मैम आपको बुक के इंस्ट्रक्शंस के अकॉर्डिंग दोबारा समझा देती हैं। पहले मैम ने ट्रायंगल शेप में पेपर को टर्न किया, उसके बाद लेफ्ट साइड से फोल्ड किया, फिर राइट साइड से फोल्ड करा। उसके बाद ऊपर वाले पेपर को हमने टू बार टर्न करा, वन फिर टू, और उसके बाद हमारा एनवलप रेडी हो गया। कौन सा? Page number two five twenty five पर। ओके, ये पेज तो मैम ने आपको सिखा दिया, लेकिन इससे पहले एक पेज है that's called two four twenty four. इस पे एक लैंडस्केप बना हुआ है। लैंडस्केप में क्या क्या बनी हुई है? हट एंड ट्री। अब आपको इसमें होमवर्क में क्या करना है? इसमें आपको कलर करना है, जैसे जैसे इसमें कलर दिखाए हुए हैं। लाइक ट्री में कौन सा कलर होता है? ट्री में ग्रीन कलर होता है ना, तो हम यहाँ पर ग्रीन कलर करेंगे, यहाँ पर येलो कलर करेंगे, यहाँ पे रेड, इधर पर्पल, इधर ब्लू और फिर इधर भी येलो। तो इसी तरीके से आपको कलर करके ये पेज कंप्लीट करना है टू फोर ट्वेंटी फोर होमवर्क में। Okay kids, now enjoy your day, bye bye.